दोस्ते नमस्कार हिंदो इसमें आपका स्वागत है मैं होई कराम हम बात करते हैं करोना से जुड़े नहीं अपडेट को लेकर क्योंकि करोना को लेकर 18-19-20 दिन का लोगडान पूरा हो चुका है और आप कुछ राज्ये इससे खुलने का विचार कर रहे हैं साथ ही कुछ राज्ये से बढ़ाने की बात करें तो बात करेंगे यहां पर कि करोना से जब पूरा देश पूरी दुनिया संकर से जूज रही है ऐसे हम हमारा यहां का गोदी मीडिया और सारे अख़बार उनके पास कोई ख़बर नहीं है करोना को लेकर तो हम आपको दिखा देंगे कुछ अच्छी खबरे जो करोना के बीच और इस लोगडान के बीच कुछ अच्छी खबरे जो आपको कुछ तसली दे सकती है हाले के गोदी मीडिया काम तो सिर्फ नफरत और धर फैलाना है और इसके आने वाले टाइम में इसका ज़ल देखने को हमें मिलेगा क्योंकि जो फिलाल हमारे नोजवान हैं बच्चे हैं उसको ज़्यादतर डिप्रेशन में जा रहे हैं बाहर निकल नहीं पा रहे हैं तो बच्चों का दिमाग ज्यादा खराब हुरा है तो उसकी वज़े से लेकिन वीडिया उस पर कोई ध्यान नहीं है उसे तबलीग और जमात के नाम पर एक प्रोपगेड़ना फिलाने के लिए एक मौका मिला हुए और दो हफ्ते से उसमें लगा हुए है मैं अतबलीग और जमात का कोई बचाव नहीं कर रहा हूँ जिसने जो गलती किये उसकी सेजा मिलनी चाहिए लेकिन एक समुदाई विसेस के खिलाब इतनी नफरत भर देना कि इसका असर गली महले में भी आपको देखने को मिल रहा है सब्जी वायलों से लेकर और जो कोई भी ठेली लगाने वाले लोग है उनसे उनका नाम आधार कार्ड पुछा जा रहा नहीं है तो उनकी पिटाई की जा रही है अब बात कर लेते हैं कि ऐसे निराशा की टाइम पे जब करोना से लेकर लोगडाउन के बीच निराशा का ज भी ठिती है तो शरुआत करते हैं तो हम आपका ऐसे शहर के तरफ लेका करते हैं जहां पर करोणय का असरस सबसे पहले देखने को के मिला और उन सबसे चाहरों dign अनने किये उससे कृ identifying और बिलकुल खतम हो गया तो सबसे पहले बात कर लेता ह। फरवरी वहरी 29 मार्च और 6 मार्च के बिच यहां पर एक केस आये था, पठान मीठा एक जिला है केरिल के अंदर, यहां पर एक केस आया तो यहां पर एक मौडूल का इस्तमार है la han Si 6 मार्च और यहां पर चल रही है, उन्होंте इस तरह से काउंट किया, कि आज के टेम पे वहाँ पर एक भी केस देखने को नहीं मिल रहा है उसी तरह भीलवाडा राजिस्थान में जहां पहले 26 मार्च को 17 केस दर्ज हुए लेकिन वहाँ उन्होंने पूरे जेला के इस तरह से घेरबंदी की ट्रांसपोर्ट बंद कर दिया और पूरी तरह से सैनिटाइज किया और आज वहाँ एक भी केस दर्ज नहीं हुआ इसी तरह यूपी के आगरा को लेते हैं यह आगरा एक शहर ऐसा जापर ताजमेल है लाल के लाया और वहाँ पर लाखों के ताजमेल में रोज़ाना डृस्ट आते हैं और अभी हाल फिलाल लोगडाउन से पहले दो लोग औस्वेला के दोरे से यह आए तो शक्वाकिन उसे कोडोना हो सकता है तो तीन किलोमेटर के घेरामंदी की गई इस पूरी एरिया को सेल कर दिया गया और एक लाख 65,000 घरों को सैनिटाइज किया गया और पूरी तरह से वार रूम में उसको बदल दिया गया और उसका असर यह हुआ कि 5 किलोमेटर के डाइरे को लेकर जो वाफर जोन बना गया तो फिलाल आगरा जैसे सहर में संक्रमन ना के बराबर है और तीन मुडेल ऐसे हैं जिन्होंने पूरे देश में ये एक मिसाल पेश की है चाहिए वो आपका पठान मीठा हो केरल का भीलवाडा राजिस्तान का और आगरा यूपी का हो तीनों में इस तरह से किया गया है कि अब वहाँ पे जो संक्रमन है वो ना के बराबर है चले बढ़ते हैं लोगडाउन से जुड़ी कुछ और खबरों की तरफ लेकि लोगडाउन दो हफटे बढ़ाने की आशंका पूरी-पूरी तरह से फिलाल हो चूप है कि हो सकता है कि दो हफटे का लोगडाउन और बढ़ा दिया जाए और जयादतार जो राज्ये के मुक् मंतरियों पंजाब के हो और दिल्ली के हो इनने का कि लोगडाउन को थोड़ा एक्सटेंड करने की जरूरत क्या है लेकिन कुछ जगा हटाने का भी काम शुरू हो गया है तो ऐसे मैं किस तरह से हटाए गया उस पर थोड़ा सा जो खबरे आई हैं वो आपको सामने रखता हू यह नहीं कहीं तरीके तरीके से होंगे अलग-अलग भागों में लागू करके हटाए जागा एकदम हटाएंगे तो हो सकता अफरा तफ्री का माहूल मज जाए लोग जो इदर उदर भागना शुरू कर दे और बहुत सारी परिशानी उससे आ सकती हैं देश में अभी जोन क कम माम लाएं उन्हें औरेंज जोन माना गया है यानि जादा है उसे रेड जोन का जाएगा जहां पर खत्म हो चुका ग्रीन जोन और जहां पर थोड़ी संभावना है कि हैं नहीं है वो औरेंज जोन में लागू कर जाएंगे और इसी वरगीकरन के अनुसारी गतिवीद्य होंगी जितनी भी ग्रेंज जोन में खेती मजदूरी चोटे उद्योग शराब शराब की दुकाने खोली जा सकती हैं जितने भी छोटे छोटे धंदे कारोबारी दुकान वो सब खोलने की पूरी उम्मीद है और यह सब खोले जाएंगे असम और में गाले के खबर आप लो चीफ निश्टर है केशाव प्रसाद मोरिया और एंपी के हरियाना इन्होंना का किसानों की फसल इसवक्त गेहूं की तयार है और उसके कटाई के बारे में सोच रहे हैं कि किस तरह से कटवाई जाए क्योंकि दिल्ली अंसेयार का जो आसपास का इलागा है वहाँ पर काफी जीवत हो सकती है क्योंकि वह बिचारे घर से तो बार निकल नहीं पाएंगे तो ऐसे में उनकी जो मजदूरी उन तक नहीं पहुंच पाएगी क्योंकि कुछ लोग ऐसे हैं जो साल भर का एक बार ही अनाज अपने घर में कट्ठा करते हैं तो हो सकता है इस बार वो इस पुगाने खुल सकती है लोगडाउन के बीच भी